Ajmer की मोहम्मदी मस्जिद में शुक्रवार देर रात करीब दो बजे मौलाना की निर्मम हत्या कर दी गई। तीन नकाबपोश बदमाशों ने वारदात को अंजाम दिया। घटना के समय मस्जिद में छह नाबालिग बच्चे भी मौजूद थे। बदमाशों ने बच्चों को धमकाते हुए कहा कि चिल्लाए तो तुम्हें भी जान से मार देंगे। इसके बाद बच्चों को कमरे से बाहर निकाल दिया गया। रामगंज थाना प्रभारी रविंद्र खींची ने बताया कि रामगंज थाने के कंचन नगर स्थित मोहम्मदी मदनी मस्जिद में मौलाना मोहम्मद माहिर पिछले सात वर्षों से यहां रह रहे थे। उनके साथ कुछ बच्चे भी रहते थे। रात करीब तीन बजे बच्चे चिल्लाते हुए मस्जिद से बाहर आए तो आसपास के लोगों को वारदात की जानकारी मिली। इसके बाद स्थानीय लोगों ने पुलिस को सूचित किया। सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची। खींची ने बताया कि तीनों बदमाश मस्जिद के पीछे बने के रास्ते से अंदर घुसे थे। उसके बाद मौलाना की हत्या कर उसी रास्ते से फरार हो गए। उन्होंने बताया कि मौके पर तलाशी की गई तो मौलाना का मोबाइल भी नहीं मिला। आशंका है कि बच्चे किसी को फोन ना कर दे, इस वजह से बदमाश मोबाइल भी अपने साथ लेकर चले गए। उन्होंने कहा कि अभी हत्या के कारणों के पीछे कोई अहम जानकारी नहीं मिल पाई है। मस्जिद के पीछे एक बाड़ा बना हुआ है जहां दो डंडे बरामद हुए हैं। इसके साथ ही आसपास के सी सी टी वी फुटेज भी खंगाले जा रहे हैं। डॉग स्क्वाड की टीम को भी मौके पर बुलाया गया। साथ ही एफ एस एल की टीम की सहायता ली जा रही है। माहौल खराब न हो उसे देखते हुए यहां अतिरिक्त जाब्ता तैनात किया गया है। मौलाना के शव को Ajmer के जवाहरलाल नेहरू अस्पताल की मोर्चरी में रखवाया गया है। पुलिस सभी पहलुओं पर गंभीरता से जांच कर रही है।
प्रातः सुबह करीब तीन बजे थाने पर सूचना मिली कि कंचन नगर दोराई मस्जिद में जो मौलाना है मोहम्मद माहिर जी, उनकी कुछ लोगों ने हत्या कर दी है, जिस पर मौके पर पहुंचे। मैं जानकारी प्राप्त की तो जानकारी में आया कि मस्जिद के पास ही बने हुए रूम में मौलवी साहब सो रहे थे। वह छः बच्चे और उनके पास में सो रहे थे। बच्चों ने पूछताछ में बताया कि तीन अज्ञात व्यक्ति आए जिन्होंने मुंह पे कपड़ा बांधा बांध रखा था। वह लठ के साथ मौलवी साहब के मारपीट की, जिससे मौलवी साहब के सर पे चोटें आई है, जिससे उनकी मृत्यु हो गई है। उक्त संदर्भ में मौके पर एफ एस एल टीम को बुलाया गया है, डॉग स्क्वाड को भी बुलाया गया है। श्रीमान सी ओ साहब भी मौके पर पधारे हैं और प्रकरण दर्ज कर अग्रिम अनुसंधान किया जा रहा है।
सर क्या कारण था, कुछ सामने आया?
अभी प्रथम दृष्टया में ऐसा कोई कारण सामने नहीं आया है। अभी प्रकरण दर्ज कर रहे हैं, फिर अनुसंधान में जैसे भी होगा प्रयास करेंगे शीघ्र खुलासा करें।